पुल्वा मार्टैक के पुल्वा मार्टैक जब इधर उदर बिखरे ते जाबाजो के शव खोन से सनी थी सड़क और मंजर ते तहल उठा ता देश दिन था गुर्वार तारीक 14 परवरी 2019 यानि वैलेंटाइन डे अर्सा मैं करीब दो पर के साड़ी तीन बजे जमुन श्रीनगर राश्रिय राजमार पर करीब धाई सो जवानों को लेकर 38 बसों में सियार प्यप का काफिला कुजर रहा था सामान या दिन की դरह असे दिन भी सीर प्यप के वहनों का काफिला अपनी ही धुन में जा रहा था आला कि खाटी के आतन के गतिवीडियो को देखती हुए काफिले में चल रहे सभी सुरकषाकरमी शतर्थ थे सड़क पर उस दिन भी सामान्य आवाजा ही थी CRPF का काफिला पुल्वामा पहुंचा ही था तब इस सड़क के दूसरे साइड से सामने से आ रही एक कार ने CRPF के काफिले के साथ चल रहे वहान में टकर मार दी जैसे ही सामने से आ रही SUV काफिले से टकराई और जब तक CRPF के जवान को समझ पाते तब तक वी सोटक को से लदी इस कार ने ऐसा थमाका किया जिससे पूरा देश दहल उठा 14 फरवरी का दिन भारत के इतियास में काला दिन सावित हो गया सडक के दूसरी तरफ से आकर आतंकी कार ने CRPF के जवानों के काफिले के एक वहान में टकरा कर ऐसा धमाका किया जिसमें न सिर्फ जवान शहीद हुए बलकि बस के परख़चे उड़ गए यह हमला था या फिर कुछ और या बाद भारतिय जवान जब तक समझ पाते आतंकी ओने गोल या बरसानी शुरू कर दी इसके बाद भारतिय जवानों ने भी तुरत पोजिशन ले और काउंटर फायरिंग शुरू कर दी CRPF जवानों के फायरिंग को देख आतंकी वहां से भाग निकले धमा का इतना जबरदस्त था कि कुछ देर तक सब कुछ धुआ धुआ हो गया जैसे धुआ हटा वहां का द्रिश्य इतना भयावा था कि इसे देख पूरा देश रो पड़ा वस्दिन पुलवामा में जम्मू श्री नगर राश्री राजमार्क पर जवानों क के शव इधर उदर बिखरे पड़े थे चारों तरफ खून ही खून और मास के टुकड़े दिख रहे थे जवान अपने साथियों की तलाश में जुड़ गए तुरंत पुरे देश में हाहाकार मच गया क्योंकि तब हमारे देश के 40 बहादू जवान शहीद हो चुके थे पांजाम देने वाला आत्मखाती हमलावार आतंकी आदिल अहमद डार था आतंकी आदिल अहमद डार ही उसकार को चला रहा था जिसमें विस्पो ठक थे इसने खुद को इस हमले में उड़ा लिया घटना के तुरंद बाद पूरे देश में शोक की लहर दोड़ गई पाकि या सोशल मीडिया से सरकार पर दबाव बन रहा था हर नागरी सिवल सोसाइटी और विपक्ष सरकार को आतंकवा दियो और उसके आका पाकिस्तान से बदला लेने के लिए कह रहा था फिर आखिरकार ऐसा हुआ भारतिय सेना ने पुलवामा हमले के ठीक बारा दिन के बाद भारतिय वायुसेना ने पाकिस्तान स्थिद बाला कोट में आतंकी संगटन जैशे मोहमत के ठीकानों पर एस्ट्राइक कर दिया इसे स्ट्राइक में भारतिय वायुसेना ने इतनी बंबर्शा की कि उसके आतंकी ठेकाने पूरी तरह से ध्वस्त हो गए और करीब 300 आतंकवादी मारे गए इस तरह से भारतिय वायुसेना ने बाला कोट में आतंकी शिविर को निस्तना भुत कर पुलवामा आटैक का बद सकता है वो दिन जब पुलवामा आटैक के खबर आए थी जब साला देई 14 फरवरी 2019 को वैलेंटाइन डे मना रहा था तब चानक शोप और दुभरी खबर सुनाए थी 14 फरवरी पुलवामा आटैक में शहीद हुए वीर जवानों को बीसेन न्यूस के ओर से शर्था अंजल झाल